Hello, Assalamualaikum, this is Dr. Bill and stop googling your symptoms. Today's topic is Tengue, Tengue Fever. आज हम Tengue Fever पे बात करेंगे, यह क्या होता है, कैसे होता है, करता क्या है, डॉक्टर के बस कब जाना है, गए डॉक्टर के क्या इलाज है और डॉक्टर इसका क्या इलाज करेगा, यह देखेंगे हैं आज की वीडियो में, तो आपका और अपना टाइमस आए के बिए, लेट्स टाइवे इंटो इटॉ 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 तो हम बात करना शुरू करते हैं Tengue, Tengue Bukhar की अलामाद से, की सिम्टम से, तो तेज और अचानक बुखार हो जाना जो कि 106 तक भी जा सकता है, 106 तक आपका बुखार जा सकता है, सर में आपके शदीद दर्द हो सकता है, शदीद आपको दर्द हो सकता है, जोडों के अंदर और पठों के अंदर आपके, जैसे आपको हड़ियों में ऐसा दर्द प्लीडफ कर देंगी के अंदर पेंड में दर्द Joseph और आपकo उतीद उल्टी मतली हो सकती आ और अकसर है ने सन होगा कि cỉस्व करता है डंगी तो क्कुम कर देटें निकलना तो जब कॉู้ situación कि तो और अगर आपको कट लगा तो वो bleeding करता रहेगा वो बंद नहीं होगा आपने अक्सर देखा होगा जो normally होता है वो आपको कट लगता है तो थोड़ी दिर खूण निकलता और बंद हो जाता है डेंगी में platelets कम होने के विए से वो खूण बंद नहीं होता तो उसके बाद थका क्योंके ये disease आपको bleed करा सकती है internally और जो patients होते हैं जो खराब हो जाते हैं वो मौत की तरफ भी चले जाते हैं तो डॉक्टर आपकी history लेगा मतलब से swallow जो आप करेगा आपका examination करेगा आपका मौईना करेगा उसके बाद टेस्ट करवा लेगा एक virus का टेस्ट होता है क्योंक जैसा कि मैंने आपको बताया है कि डैंगी एक viral disease है और मैंने आपको पहले भी बताया था है हैपटेटस की वीडियो में कि जो viral diseases होती है जो के virus वाले disease होती है वो आती है अपना काम करती है अपना time लेती है अपना duration पूरा करती है और चली जाती है आपने इसके दुरान होस्पिटल मेटमेटिड रहे हैं और बस that's it two to seven days के अंदर इसका duration mostly खतम हो जाता two to seven days में दो से साथ दिन के अंदर इसके जो अलामात है वो खतम हो जाती है तो उसके दुरान डॉक्टर आपको fluids पे रखते हैं आपको ट्रिपे लगाते हैं आपको खुराक देते हैं आपक ठीक करते हैं तो दवाई कोई नहीं है तो इसका supportive treatment है so how to prevent आपने बचना कैसे है मैं आपको सिर्फ दो वक्त बताऊंगा जिसमें आपने अपना ख्याल रखना है तो आप डेंगी से जो डेंगी होने के chances होंगे वो 90% कम हो जाएंगे आपके क्योंकर डेंगी अगर एक दफ अगर आप बाहर निकलते हैं तो मोस पहल लगाएं और कपड़े पूरे पहने मचरों से बचना है और एक आपने जब मगरिब का वक्त होने वाला होता है जब सूरज धल रहा होता है तब आपने बाहर ने निकलना और मचरों से बचना है इन दो टाइमस पर जो मच्छ यह देंगई का मच्छर है जह देंगई वाइरस को अमारे अंदर डालता है, इन दो time पे ही काटता है, usually, 90% टाइमज वह इन दो time पे काटता है आपको, ठीक है, कब कब सुबा जब सूरज निकल रहा हो और शाम टाइम जब सूरज गरूब हो तो यह भंता सुबा का आदा 1 गंता सुबा का आदा 1 गंता १ए शका इसमें आपने बाहर नहीं निकला मच्छों 052 रहर ना वह मच्छों, आपको नहीं गांटेगा तो यह थी आज की वीडियो कर आपके आज की वीडियो पसंद आई है और यूस्फुल लगी है तो मेरे चैनल के ओपर बागी भी वीडियो नहीं उनको जुरू चेक आउट कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और थम्स अप की दीजेगा आज के ले तनाई आई तक्या समुझ झा झा पर बढग की आच की ले तना इए, तक्या सुमझ झा वीडियो नहीं है।